उन्होंने ये कस्में खा लिया है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संविधान का विरोध करना है। ये सिर्फ वोट के राजनीति के लिए परिवारवाद के पोषक हैं, अपने परिवार को जिताने के लिए, नौकरी लगाने के लिए, शासन करने के लिए ये जीते हैं, मरते हैं। लोगों को प्रधानमंत्री जी की जनता के प्रति अगाध विश्वास और जनता को मोदी पर विश्वास के चलते ये लोग डरने वाले लोग हैं, व्याकुल होने वाले लोग हैं। प्रधानमंत्री जी के सामने विधानसभा में एक पन्ना का भाषण पढ़ने में हकलाने लगे थे तेजस्वी यादव। तो तेजस्वी यादव जी इसके चलते डर रहे हैं कि उनके सामने जाएंगे तो इनका सारा तेज खत्म हो जाएगा।
नमस्कार, मेरा नाम सदन जड़, देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता Arvind Singh हैं। लालू प्रसाद यादव ने अपने जुबानी हमले तेज कर दिए हैं, चाहे सोशल मीडिया के माध्यम एक्स से, चाहे वो बाइट के माध्यम से। उन्होंने कहा है कि मुस्लिम समाज को आरक्षण मिलना ही चाहिए।
तो उन्होंने ये कस्में खा लिया है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संविधान का विरोध करना है।
जी।
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के संविधान में ये लिखा हुआ है, पचहत्तरवां संविधान सभा में कहे थे कि धर्म के आधार पर किसी को भी आरक्षण नहीं दिया जा सकता है। तो जब भारत के संविधान में धर्म के आधार पर आरक्षण देने का कोई प्रावधान नहीं है और ये लोग संविधान को तोड़ मरोड़ करके पेश करने का काम कर रहे हैं, कर्नाटक में इसका उदाहरण भी लोग ने पेश किया है। ये सारे लोग देश के नहीं, ये पिछड़ा का नहीं है, अति पिछड़ा का नहीं है, दलित का नहीं है, ये सिर्फ वोट के राजनीति के लिए परिवारवाद के पोषक हैं, अपने परिवार को जिताने के लिए, नौकरी लगाने के लिए, शासन करने के लिए ये जीते हैं, मरते हैं। ये देश के आम आवाम के लिए नहीं जीते मरते हैं। ये देश के 140 करोड़ जनता की इनकी चिंता नहीं है, अपने बेटे बेटी पत्नी की चिंता है।
जी।
ये हिंदुओं के पिछड़ों को, गरीबों के, अति पिछड़ा का आरक्षण को, कोटे को काट करके मुसलमानों के देने की वकालत कर रहे हैं।
जी।
आप सोच लीजिए कि ये किस मानसिकता के लोग हैं। ये सारे कलाकार हैं, नकाबपोश लोग हैं। ये किसी गरीब का नहीं है, किसी दलित पिछड़े वंचित का नहीं है, ये सिर्फ परिवार के हैं। ये एक खास विशेष समुदाय के वोट के लिए इस तरह की वकालत कर रहे हैं।
12 मई को प्रधानमंत्री मोदी का रोड शो है पटना में। तेजस्वी प्रसाद यादव का बयान है, उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी अब रोड पे आ गए हैं। पूरे भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री मोदी को पता है कि वो लोग हारने वाले हैं।
माननीय प्रधानमंत्री जी सड़क से लेकर के सदन तक गए हैं, देश के सर्वोच्च सदन तक गए हैं, सड़क से सर्वोच्च सदन तक गए हैं। लेकिन ये लोग डायरेक्ट एंट्री सदन में हुआ था, अब सड़क पर जा रहे हैं तो ये लोग को दर्द हो रहा है। ये सारे साहेबजादे लोग हैं, ये घपले घोटाले के कमाई के पैसे पर ये लोग राजनीति करने वाले लोग हैं। ये लोगों को प्रधानमंत्री जी की जनता के प्रति अगाध विश्वास और जनता को मोदी पर विश्वास के चलते ये लोग डरने वाले लोग हैं, व्याकुल होने वाले लोग हैं। इस देश में माननीय नरेंद्र मोदी जी ने एक विधान, एक संविधान और एक निशान की स्थापना की है धारा 370 को समाप्त करके। इस देश में कोई कहीं भी जा सकता है, कहीं भी आ सकता है, कहीं भी चुनाव प्रचार कर सकता है, कहीं भी चुनाव लड़ सकता है। तो इनकी व्याकुलता इतनी क्यों है? माननीय प्रधानमंत्री जी पटना में रोड शो कर रहे हैं, बिहार से उनको प्रेम है, बिहार के जनता के प्रति उन अपने मन में भाव रखते हैं कि हम बिहार के जनता हमारा है। तो इनके, इनको इतना डर क्यों है, इतना व्याकुल क्यों तेजस्वी यादव जी हैं प्रधानमंत्री जी से? प्रधानमंत्री जी तो पहले भी आते रहे हैं, कोई नया थोड़े आ रहे हैं। प्रधानमंत्री जी के सामने विधानसभा में एक पन्ना का भाषण पढ़ने में हकलाने लगे थे तेजस्वी यादव। तो तेजस्वी यादव जी इसके चलते डर रहे हैं कि उनके सामने जाएंगे तो इनका सारा तेज खत्म हो जाएगा।
प्रधानमंत्री मोदी का यहाँ रात्रि विश्राम भी है, लेकिन मुकेश सहनी का ये बयान है, उन्होंने कहा है कि सिर्फ गुजरात में ही प्रधानमंत्री मोदी स्टे करते हैं, दो दिन तीन दिन रात में रुकते हैं, बिहार में क्यों नहीं रुकते हैं या अन्य प्रदेश में क्यों नहीं रुकते हैं?
ये मुकेश सहनी कौन है? वही मुकेश सहनी जिस जिन्होंने कहा था तेजस्वी यादव ने खंजर मारा है मेरे सीने में, और प्रधानमंत्री जी का जो मलहम इनको लगा था ग्यारह सीट दे करके, तो कुछ आदमी जो है लोक लज्जा से ये प्रदेश चलता है।
जी,
जिस व्यक्ति का लोक लज्जा ही समाप्त हो गया हो, उस व्यक्ति को कुछ भी बोलने का छूट है। जो व्यक्ति अमर्यादित हो, लोक लज्जा समाप्त हो चुका हो, एहसान फरामोश हो, वैसे व्यक्ति पर कुछ बोलना, टिप्पणी करना उचित नहीं है।
आप सुन रहे थे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता Arvind Singh को। आगे की अपडेट के लिए आप बने रहिए ek news24 पर मेरे सहयोगी सोनू के साथ मैं सदन जी पटना।